Dear student, मैं विद्यासागर और आप देख रहे हैं vsk vidyasagar singh का channel. तो देखिए ये वीडियो है आप लोग को BBD गाइड 2023 math chapter है 3 यानी 3, आप लोगों को जिसका नाम है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। और इस चैप्टर से 5 क्वेश्चन हम इसके पहले वाले वीडियो में बनाए थे। अगर आप लोगों को वो वीडियो नहीं देखे हैं तो पार्ट 1 का वीडियो देख लीजिए। ये वीडियो पार्ट 2 है और इस वीडियो में आप लोगों को 6 नंबर बनाएंगे। आप लोगों को 6 नंबर से आगे प्रश्न बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे आप लोग वीडियो को अंत तक देखिएगा। देखिए यहाँ पे आप लोग को 6 नंबर जो क्वेश्चन कर रहा है आप लोग को, द्विघात समीकरण इतना के मूलों की प्रकृति होगी। तो देखिए आप लोगों को हम बता रहे हैं, पिछले वीडियो में बहुत लंबा समय भी लगा था, 5 क्वेश्चन में भी लंबा समय लग गया था, तो मात्र 5 क्वेश्चन ही सॉल्व किए थे। आप लोगों को ये 6 नंबर जो क्वेश्चन है आप लोगों को, ये है द्विघात समीकरण, मतलब 4 पार्ट से क्वेश्चन आ गया। आज 4 पार्ट का क्वेश्चन है तो इसके मूलों की प्रकृति बताना है। तो हम आप लोगों से वादा किए हुए हैं कि जब तक हम पूरे क्वेश्चन को बारी बारी से नहीं बनाते हैं तो छोड़ के हम लोग जाएंगे नहीं, थोड़ा सा भी या एक भी प्रश्न हम लोग छोड़ने की कोशिश नहीं करेंगे, ये भी नहीं करेंगे कि हम समझाएं नहीं। तो इसलिए आप लोग ना चाहते हुए भी 4 पार्ट का क्वेश्चन अभी ही समझा देते हैं, यहाँ पे समझ लीजिए थोड़ी टाइम में। तो सबसे पहले हम देखेंगे द्विघात समीकरण है, तो आराम से देखिए, अभी क्वेश्चन हम नहीं देख रहे हैं, अभी क्वेश्चन नहीं देख रहे हैं, क्वेश्चन के लिए कुछ जड़ी बूटी होता है, जड़ी बूटी देख लेते हैं। तो पहले देखिए यहाँ पे द्विघात, द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण के व्यापक रूप, व्यापक रूप क्या है, तो ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी बराबर में जीरो, जहां, जहां a not equal to zero, ये चीज होता है। ये द्विघात समीकरण के व्यापक रूप मतलब व्यक्त करने का रूप हो गया। जैसे व्यापक रूप कहने का मतलब मान लीजिए किसी को दिखाना है, हमको मान लीजिए कोई पुलिस व्यक्ति है या पुलिस में ज्वाइनिंग करता है, उसका वो ज्वाइन है पुलिस में, तो उसको हमको पुलिस दिखाना है तो पुलिस का वर्दी के रूप में लाएंगे। तो उसी तरह से इसको अगर हम व्यक्त करना है तो इस रूप में लिखेंगे या इस रूप में रहना चाहिए। तो सबसे पहले आप लोग इस रूप में रहना चाहिए जान गए। अब यहाँ पे देखेंगे आप लोग को एक होता है, इसको कहा जाता है डी, और डी का मतलब होता है विवेचक। क्या होता है? विवेचक या विविधकर, वित्त कर, वित्तकर या विवेचक कहा जाता है डी मतलब। और देखिए यहाँ पे डी बराबर होता है, डी बराबर होता है b square minus four A C, ये सूत्र होता है। क्या होता है? B square minus four A C सूत्र होता है। अब यहाँ पे देखिए कह रहा है मूलों के प्रकृति, तो मूलों के प्रकृति में कुछ तथ्य है कि जानकारी उसको ले लेंगे तो अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे तीन गो बात जानना पड़ेगा, तीन गो बात जानना पड़ेगा आप लोगों को। तो यहाँ पे देखिए पहला लिखिएगा 0 से बड़ा डी तो क्या होगा, हो तो उनके मूल, उनके मूल क्या होगा, जीरो से बड़ा है तो वास्तविक होगा। क्या होगा, वास्तविक, वास्तविक और असमान होगा। क्या होगा, असमान होगा, असमान, असमान को भिन्न भी कहा जाता है। यहाँ पे वास्तविक और भिन्न कहा जाता है, नहीं तो वास्तविक और असमान होगा। यहाँ पे देखिए अगर d का मान मतलब d बराबर जीरो आ गया, मतलब d जो है d बराबर जीरो चाहे जीरो बराबर d, तो जीरो के बराबर d आएगा चाहे d बराबर जीरो आएगा, तो आप लोग से ये तो मतलब जीरो से बड़ा है d, तब मूल वास्तविक आया असमान आया, और जीरो भी आएगा तो हो तो हो तो उनके उनके मूल उनके मूल वास्तविक होगा। क्या होगा, वास्तविक होगा, वास्तविक। और लेकिन एक चीज जान लीजिए, अगर d का मान जीरो आएगा तो मूल समान होगा, मूल समान या बराबर होगा, मूल समान या बराबर होगा, याद रखिएगा, ठीक ना। वास्तविक तो होगा ही, यहाँ पे समान होगा, नहीं तो बराबर भी कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए अगर d जो है मतलब जीरो से छोटा है, जीरो d जो है जीरो से छोटा हो तो उनके उनके मूल क्या होंगे, तो उनके मूल जो होंगे अवास्तविक होंगे। क्या हो गए, अवास्तविक होंगे, अवास्तविक होंगे। तो यहाँ पे आप लोग इस बात को ध्यान दीजिए, मूल जो मतलब जब d से छोटा है, मतलब जो सॉरी मतलब जो d है जीरो से छोटा है, जो d है जीरो से अगर छोटा आएगा तो जीरो से छोटा आने का मतलब ये होता है ऋणात्मक आएगा, मतलब माइनस में आएगा, और कभी भी d माइनस में आएगा तो मूल अवास्तविक होगा, मतलब मूलों का अस्तित्व नहीं होगा। इसका कहने का मतलब आप लोग को यहाँ पे समान असमान आप देखना ही नहीं है, अवास्तविक कह दीजिए। अगर आप लोगों को कभी पूछ दे, देखिए ऐसे भी देता है, चार पार्ट में जाएंगे तो और अच्छे से जानेंगे, आप लोग को ऐसे देगा कि इनके मूलों का अस्तित्व है, यहाँ पे लिख देते हैं इनके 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 मूलों के अस्तित्व है, इनके मूलों के अस्तित्व हैं, अस्तित्व अस्तित्व हैं। अच्छा, अगर ये हैं, अगर d के मान देखिए जीरो से बड़ा आएगा तो मूलों का अस्तित्व होगा, अगर d का मान जीरो आया तब वो मूलों का अस्तित्व होगा। तो लिखेंगे इनके इनके मूलों मूलों के अस्तित्व अस्तित्व है। अच्छा, अगर आप लोग बात कीजिएगा d बराबर जब जीरो आएगा तो जीरो आएगा फिर भी मतलब मूलों का अस्तित्व होगा। अगर d का मान माइनस में आ जाएगा मतलब जीरो से छोटा हो जाएगा तो मूलों का अस्तित्व नहीं होगा। तो लिखेंगे इनके, इनके मूलों का अस्तित्व नहीं है, इनके मूलों का अस्तित्व नहीं है। ये बात आप लोगों को याद रख लेनी चाहिए, इनके मूलों का अस्तित्व नहीं है। अब इतना है तो आप लोगों को आराम से बन जाएगा। देखिए अगर d का मान जीरो से बड़ा आएगा तो मूल वास्तविक और असमान होगा। क्या होगा? मूल वास्तविक और असमान होगा। अगर यहाँ पे d बराबर जीरो आएगा तो मूल वास्तविक और समान आएगा, इनके मूलों का अस्तित्व अस्तित्व होगा। अगर d का मान जीरो से छोटा आएगा मतलब d का मान माइनस में आएगा तो मूल अवास्तविक होंगे, इनके मूलों का अस्तित्व नहीं होगा, ठीक ना। चलिए अब यहाँ पे आप लोग को देखिए प्रश्न जो है इस तरीका से दिया गया है, प्रश्न इस तरीका से दिया गया है, तो यहाँ पे उस तरीका से दिया गया है, तो हम पूरा तरह से इसको मिटा लेते हैं और आप लोगों को जो है यहाँ पे बताए हैं बस यही तीनों याद रखना है। इस टाइप के रहता है तो क्या होता है, मतलब ये रहेगा तो क्या होगा, मूलों का अस्तित्व हो मतलब वास्तविक है कि असमान है, इतना रहेगा तो वास्तविक है कि समान है, इत-, इतना है तो आप लोग वास्तविक मतलब अवास्तविक होंगे। तो इस तरह से याद रखना है। चलिए आप लोग को इसको जस्ट हम मिटा के बना ही देते हैं। तो यहाँ पे आप लोग को देखिए, और हाँ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो है जितना जल्द हो सके आप लोग चैनल को Subscribe कर लीजिए, क्योंकि देखिए मान लीजिए हम नहीं चाहते हैं आप लोग को यहाँ से आप लोगों को थोड़ा भी इधर उधर होना चाहिए या रहना चाहिए, क्योंकि यहाँ से आप मन लगाकर पढ़ाई कीजिए और चैनल पे लगातार वीडियो आप लोग को मिल रहा है, तो चैनल पे जितने भी वीडियो आ रहा है उस वीडियो का आप लोग वेट करते रहिए, इंतजार करते रहिए, और जब भी वीडियो आया जल्द से जल्द देख लीजिए और अगले वीडियो का मेरे से मांग करते रहिए। मेरे से मांग कीजिएगा तो आप लोगों को हम जल्द से जल्द वीडियो प्रोवाइड कराने की कोशिश करेंगे, तो आप लोग मेरे को प्रेरित करते रहिए, ठीक ना। चलिए यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे आप लोगों को जो क्वेश्चन है अब उस पर चलते हैं। जड़ी बूटी तो आप लोग को मिल गया है, समझ में आ जाएगा। यहाँ पे आप देखिए, तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो दिया गया है आप लोग को चार एक्स स्क्वायर प्लस में चार एक्स प्लस में वन बराबर जीरो, ठीक है। तो अब लिखिएगा आप लोग क्या, A x square plus B x plus में सी बराबर जीरो से तुलना करने पर, तुलना करने पर, करने पर अब यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर है ना जी, ए के जगह पर क्या है चार है, तो ए के जगह पर क्या लिख देंगे चार लिख देंगे। अब यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे एक्स है ना, बी के जगह पर क्या दिख रहा है, यहाँ बी के जगह पर चार दिख रहा है, तो बी के जगह पर क्या लिख दीजिए चार। अब सी, अब सी के जगह पर अंक दिख रहा है एक, तो एक लिख दीजिए, ठीक। तो आप, आप लोग इस तरह से निकालिए। अब डी निकालना है आप लोग को, कुछ क्या निकालना है डी, तो डी होता है B square minus four A C. तो यहाँ पे देखिए बी स्क्वायर, तो बी के जगह पर क्या है चार है ना, तो चार के स्क्वायर, यहाँ माइनस है तो माइनस फोर, तो फोर ए, ए के जगह पर क्या दिख रहा है चार, अच्छा फिर ए के बाद सी है तो सी के जगह पे ए के दिख रहा है, तो यहाँ पे देखिए ये चार का स्क्वायर हो जाएगा सोलह, चार का स्क्वायर क्या हो जाएगा सोलह, माइनस माइनस सोलह में ये चार में चार में गुना होता सोलह, और सोलह में एक में गुना होता सोलह, यानी घट क्या जाएगा जीरो। डी का मान क्या आ गया आप लोग को जीरो, तो लिखेंगे चूंकि जीरो बराबर डी या डी बराबर जीरो इसी ना तरह से ना लिखेंगे, तो इसलिए इसलिए आप लोग को जस्ट इससे पहले बताए थे जब डी बराबर जीरो आता है तो इसलिए इनके मूल इनके मूल वास्तविक होंगे। क्या होंगे? वास्तविक होंगे और बराबर होंगे, बराबर होंगे। अब कहिए ना कि सर आप जो लिखे थे उस समय यहाँ पे लिखे थे समान होंगे, वास्तविक और समान होंगे, तो आप लोग बेवकूफ़ की तरह मत सोचिए, हम ये भी बताए थे वास्तविक भी होगा और बराबर भी होगा, नहीं तो समान भी होगा, समान या बराबर दोनों लिख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए d बराबर जीरो आया है, d बराबर जीरो आता है तो क्या आता है, मूल वास्तविक और बराबर आता है या वास्तविक और समान आता है, तो यही ना वास्तविक और समान आता है। वास्तविक और समान किसी में है तो वास्तविक और असमान है, तो ये तो नहीं होगा, वास्तविक और बराबर है यही हो जाएगा। देख लीजिए वास्तविक और बराबर है, है ना, तो ऑप्शन नंबर आप लोग को बी हो जाएगा, यानी छः नंबर का आप लोग को आंसर जो है बी हो गया। चलिए अब हम अगले क्वेश्चन सात नंबर को देख लेते हैं। चलिए यहाँ पे अब देखिए सात नंबर जो प्रश्न कर रहा है आप लोग को, रैखिक समीकरण युग्म में इतना एवं इतना के हल है। तो देखिए ऐसा ऐसा प्रश्न देना चाहिए आप लोग को इस पाठ में। दे दिया था दो दो चर वाला रैखिक समीकरण की जगह पे दे दिया था द्विघात समीकरण, तो आप लोग को फिर भी हम सोल्व कर दिए हैं आप लोग। चलिए सात नंबर यहाँ पे दिया गया रैखिक समीकरण युग्म में इतना और इतना है, तो आप लोग देखिए इसको दो तरीका से बना सकते हैं। एक तो एक्स और वाई का मान निकाल के कोई भी विधि पे आप लोग को पांच गो विधि होता है, पांच गो विधि में से पहला विधि देखिए ग्राफीय विधि, ग्राफीय विधि के बाद विलोपन विधि, प्रतिस्थापन विधि और वज्रगुणन विधि और तुलनात्मक विधि। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोगों को चार गो विधि दसवीं क्लास में जानना है। तो चारों विधि का जो नाम है, पहला है ग्राफीय विधि, दूसरा है विलोपन विधि, तीसरा है प्रतिस्थापन और चौथा है यहाँ पे आप लोग को वज्रगुणन विधि। तो आप लोग को चार गो विधि दसवीं क्लास में सीखना है। और उम्मीद है कि जो लोग सब्जेक्टिव पढ़ लिए होंगे या मेरे से क्लास कर रहे होंगे वो सभी लोग पढ़ गए होंगे चारों के चारों विधि, किसी भी विधि में कोई दिक्कत नहीं आया होगा। तो आप लोग चारों विधि में से कोई विधि लगा के ये समीकरण एक और समीकरण दो का मान हल कीजिएगा तो आप लोग को एक और वाई का मान आ जाएगा। तो एक तो विधि ऐसे है और दूसरा विधि जो है हम लोग का वो हम ऑप्शन देखकर ही सही करेंगे, मतलब उसके लिए हमको दूसरा विधि से हल करने के लिए इसको ऑप्शन को देखना जरूरी है। अब कहेंगे ना सर बताइए दूसरा विधि कर रहे हैं चार चार को विधि पर समीकरण, देखिए हम इससे हल करने के लिए कोनो विधि लगा के आप हल कीजिए, चार गो विधि में से चारों विधि में से कोनो विधि लगा के हल कीजिए, तो एगो वो तरीका हो गया। एगो तरीका है ऑप्शन देख देख के आंसर मार देना, तो ऑप्शन देख देख के मारेंगे तो अच्छा रहेगा, लेकिन समीकरण से हल करेंगे तो हो सकता है थोड़ा सा लंबा जाए, लेकिन फिर भी पहले समीकरण वाला पे हल कर लेते हैं। तो देखिए आप लोग को यहाँ पे हम हल कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप लोग को देखिए तरीका वन, कुछ तरीका वन मतलब पहला तरीका हम लगा रहे हैं, देखिए ध्यान दीजिए। तो यहाँ पे देखिए आप लोग को जो पाँच एक्स है और बराबर में दो वाई बराबर में सोलह है, ठीक है। अच्छा यहाँ पे जो है सात एक्स है माइनस में चार वाई है और बराबर में दो है। तो यहाँ पे ये समीकरण वन है, यहाँ पे समीकरण दो है। अब देखिए समीकरण वन और समीकरण दो है। तो मेरे कोचिंग में जितने साल और जब से पढ़ा रहे हैं तब से स्टूडेंट लोग मतलब हम 25 बार कम से कम मैथ पढ़ा लिए होंगे। मैथ का बुक 25 बार ख़त्म कर दिए हैं पढ़ाकर। ये नौ दस सालों में 25 बार ख़त्म कर दिए होंगे। अब लगभग एक साल में हम तीन बार मैथ पूरा फिनिश कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं, तीन बार ख़त्म करते हैं मैथ, बाकी सब्जेक्ट दो दो बार। तो ये आप लोग को लगभग 25 बार हम मतलब 10 साल 9 साल में मतलब 25 बार सोल्व कर चुके हैं। तो यहाँ पे आप लोग जितना भी बार भी सोल्व किए हैं, बच्चा लोग विलोपन विधि को अच्छा बताता है, तो विलोपन विधि लगा रहे हैं। तो यहाँ पे लिख देते हैं विलोपन विधि। कौन सा विधि लगा रहे हैं? विलोपन विधि। हालांकि सब्जेक्टिव अगर बनाते तो और अच्छा से बताते हैं आप लोग को। चलिए विलोपन विधि, तो विलोपन विधि यहाँ पे लगाते हैं। तो विलोपन विधि में देखिएगा, विलोपन मतलब होता है उल्टा। अब उल्टा कहने का मतलब जैसे मान लीजिए यहाँ पे दो है, यहाँ पे चार है, तो चार वाला इसमें गुणा कर दीजिए और दो वाला इसमें गुणा कर दीजिए, चार वाला इसमें और दो वाला इसमें गुणा कर दीजिए। जैसे मान लीजिए आप लोग की पत्नी है और आपकी दोस्त की पत्नी है, ठीक ना। अगर मान लीजिए दोनों लोगों को स्टाइल थोड़ा अलग अलग पसंद है, ठीक, और आप लोग को स्टाइल जो है दोनों औरतिया को पसंद है। बहुत से मर्द ऐसे होते हैं, बहुत से पुरुष ऐसे होते हैं जो अपना औरतिया को स्टाइल तो पसंद ही करते हैं, दूसरा के औरतिया को भी स्टाइल पसंद करते हैं। मैं दोनों का स्टाइल पसंद करते हैं। तो जानते हैं आप लोग क्या कीजिए, आप लोग कहिए ना कि अपनी वाली को तुम ये स्टाइल चेंज कर लो, उ, उ, उसके जैसा बना लो, उस, आ, उसको बोल दो, अपना दोस्तवा को बोल दो, तुम अपनी पत्नी से बोल दो तो मेरे पत्नी वाला स्टाइल देख ले, नहीं तो वो आपके पत्नी पे लाइन मारेगा, आप उसके पत्नी पे लाइन मारेंगे, तो ये दिक्कत हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जस्ट स्टाइल बदलवा देते हैं। तो चार इसमें है तो चार इसमें गुणा करा दिए, दो इसमें है तो दो इसमें गुणा करा दिए, आप लोग को समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पे देखिए अब चार जो है तो सब में गुणा कर दीजिए। अब यहाँ पे देखिए पाँच चौके बीस, तो बीस एक्स प्लस में दो में या चार में होगा तो आठ वाई और बराबर सोलह में चार में होगा तो चौंसठ हो जाएगा। चलिए अब इसमें इसमें दो में करना है तो दो में सब में करना है, तो यहाँ पे हो जाएगा चौदह एक्स और यहाँ पे ये माइनस है तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस से, मतलब माइनस के माइनस के अंक से दो गुणा कर रहे हैं, तो यहाँ पे चार है, चार दूनी होगा तो आठ वाई हो जाएगा। तो यहाँ पे बराबर में हो जाएगा, यहाँ पे आप लोग को दो दूनी चार, ठीक ना। तो अब देखिए यहाँ पे आप लोगों को सीधा सीधा आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे माइनस है, तो ऐसे ही कट जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग क्या करिएगा, लिखिएगा समीकरण, समीकरण एक और समीकरण दो को जोड़ने पर, क्या करने पर, जोड़ने पर, देखिए समीकरण एक और दो को जोड़िए, जोड़ेंगे तो चिन्ह मत बदलिएगा, और चिन्ह बदलने का काम भी नहीं है क्योंकि पहले ही कटता है, इसीलिए अगर चिन्ह बदलना पड़ता तो हम लोग घटाने पे लिखते हैं समीकरण एक में समीकरण दो को घटाने पे, लेकिन इस तरह से चिन्ह अगर अलग अलग है तो डायरेक्ट कटा दीजिए, कटा दीजिएगा क्या मतलब प्लस में आठ वाई या माइनस में आठ वाई घट के जीरो ना आएगा, तो इसलिए हम कटा दिए, मतलब जीरो है उसके जब ई ना कि एक बार में कट गया, एक नहीं है जीरो मतलब हट गया पूरा तरह से। अब ये ये जो दोनों प्लस में है तो मतलब बीस प्लस में है चौदह प्लस में है, तो जोड़िएगा तो आप लोग चौंतीस एक्स आएगा, क्या आएगा आप लोग को चौंतीस। अब यहाँ कीजिएगा तो यहाँ पे चौंसठ और चार जोड़िएगा तो अड़सठ आ जाएगा। अब यहाँ पे एक्स का मान अगर ढूंढिएगा आप लोग तो यहाँ पे अड़सठ है, ये गुना में है तो आप लोग को चौंतीस भाग में आ जाएगा, कट जाएगा दो, एक्स बराबर क्या आ गया आप लोग को दो, एक्स बराबर क्या आ गया आप लोग को दो। अब देखिए एक्स बराबर दो आया तो यहाँ पे देखिए एक्स के मान क्या है एक, तो ये तो अभी ही आंसर पता चल गया तो ये नहीं होगा। एक्स के मान है जीरो तो ये तो अभी ही पता चल गया तो नहीं होगा, दो गो पता चल गया तो नहीं होगा। अब बात है दो गो पे शक है, एगो इस पे एगो इस पे, क्योंकि एक्स बराबर दो है एक्स बराबर दो है। अब वाई वाई देखना है वाई कितना आ रहा है, एक्स तो दोनों में दो दो है तो ये दोनों पे शक है अभी, तो लिखेंगे एक्स का मान, एक्स का मान समीकरण एक और दो दोनों में रखिए, एक और दो दोनों में, मतलब दोनों में से कोई में भी रख लीजिए। तो यहाँ पे मान लीजिए हम एक में रख लेते हैं ना, तो समीकरण एक में रखने पर, तो देखिए समीकरण एक में रख रहे हैं, तो समीकरण एक कितना है, जितना है उतना लिख लीजिए, पाँच एक्स प्लस टू वाई बराबर सोलह। अब देखिए पाँच एक्स के यहाँ पर जस्ट दो आया है ना, अभी अभी एक्स के यहाँ पे यहाँ पे दो आया है, तो यहाँ पे एक्स के मान दो आया तो यहाँ पे दो रख दीजिए, कोष्ट कर दीजिए या गुणा कर दीजिए, जो भी कीजिए, है ना। अच्छा प्लस टू वाई, अब यहाँ पे देखिए ये सोलह है और ये गुना होगा तो आप लोग को दस हो जाएगा, और प्लस में हो जाएगा टू वाई, अब बराबर में है सोलह। अब देखिए इसको हम जस्ट इसी जगह को यहाँ लिखते हैं। अब देखिए टू वाई हो जाएगा बराबर, ये सोलह पहले से ज्यों का त्यों है, लेकिन दस जो इधर प्लस में था तो दस उधर जाके माइनस में हो जाएगा, दस क्या हो जाएगा आप लोग को माइनस में हो जाएगा, यानी y का मान इधर घटेगा तो छः आएगा और ये गुणा में है तो भाग में लग जाएगा, आ कट क्या जाएगा तीन, और यानी y के मान तीन। तो देखिए x के मान दो और y का मान तीन किस में है, तो x का मान दो और y का मान तीन ऑप्शन नंबर ए में है, यानी सातवां का आप लोग को ऑप्शन नंबर ए हो गया। तो एगो ई विधि विधि से निकाल के लिए, लेकिन आप लोग विधि चेंज कर सकते हैं, प्रतिस्थापन, वज्र गुणन, ग्राफीय विधि, जो भी। तो समय देखिए जिसमें कम लगे, इसमें समय कम लगता है, बच्चों को अच्छा भी लगता है। तो एगो तो ये हो गया। उसके बाद अगर आप लोग कहिएगा कि सर ऑप्शन वाला कह रहे थे एक विधि, एगो तरीका, तो वो वाला बताइए तो कैसे होता है। तो देखिए हम ऑप्शन वाला पे चलते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो आंसर हो गया वो तो है ही, वो तो काटेंगे नहीं, वो तो हो गया, लेकिन फिर भी हम बारी बारी से जांच करके देख लेते हैं कि कौन सा हमारा अगर ऑप्शन वाला तरीका से मान लीजिए कभी कभी समीकरण बड़ा दे दे तो फिर आप लोग जो हुआ जी का दिक्कत हो जाएगा आप लोगों को, क्योंकि मान लीजिए बड़ा दे दे, समय अगर लगेगा तो ऑब्जेक्टिव के समय मतलब बहुत कम मिलता है, उतना तो टाइम मिलता नहीं है, तो इसलिए आप लोगों को कम समय में ही आंसर ला लेना है, ठीक ना। अब देखिए यहाँ पे कोई एगो समीकरण ले लीजिए, ये ले लीजिए या ये ले लीजिए, ले लेते हैं, चलिए ले लेते हैं आप लोगों को समीकरण एक, पाँच एक्स प्लस में दो वाई बराबर सोलह। देखिए इसको ले लिए पाँच एक्स प्लस में दो वाई बराबर सोलह। अब देखिए हम बारी बारी से आंसर रख के देखेंगे, यहाँ पे बारी बारी से जो जिस पे भी बराबर आ जाएगा, सही माना जाएगा, तो समझ लीजिए वही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे x के मान क्या था, दो था, y के मान तीन था, तो देखिए पाँच, यहाँ पे दो रख दीजिए, अच्छा यहाँ पे दो है ना, दो, y के मान क्या है, y के मान तीन रखना है, तो ये इसमें से दोनों रखेंगे, दोनों का मान देखेंगे बराबर में सोलह है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पे गुना करेंगे तो दस, ये हो जाएगा छः बराबर सोलह, यहाँ पे सोलह बराबर सोलह, हाई सोलह तो पहले ही से आ रहा था, समीकरण में है सोलह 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 आ रहा था, लेकिन इधर भी किए तो सोलह, दोनों बराबर आ गया ना, तो समझ लीजिए यही आंसर आप लोग को सही है। अगर आप लोग को लगता है कि सर नहीं आप मतलब गलती बता रहे हैं, तो देखिए अगर आप लोग को ये आंसर मान लीजिए ए में ही आंसर आ गया तो आगे हल नहीं करेंगे, लेकिन मान लीजिए क्या होता जब मान लीजिए बी सी में था, तब देखिए इसको भी चेक करवा देते हैं। अगर आप लोगों को आंसर मतलब हाई ऑप्शन पहलके में रहता तो आप लोग रख के देखते हैं, तो एक्स बराबर दो रखिएगा, वाई बराबर एक, तो वाई बराबर चलिए ना वाई की जगह पे एक रख के देखते हैं, तो एक रखिएगा तो क्या आएगा आप लोग को यहाँ पे दो आएगा, तो जोड़िएगा तो बारह, अब बारह आएगा, ये बराबर नहीं ना है जी, और जब बराबर नहीं है तो वो मान सही होगा नहीं सही होगा, तो ये भी नहीं है। अब इस पर आप लोगों को जाँच भी करना है, अगर उतना सही पता चल जाता है लेकिन फिर भी जाँच करना है, तो देखिए एक्स के जगह पर क्या रखवाना रखवा रहा है, ये कह रहा है एक्स की जगह पे एक, तो चलिए हम एक्स की जगह मान लेते हैं एक्स हो सकता हो सकता है एक, वाई की जगह पर तीन का, तो वाई की जगह पर तीन रख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे गुना होगा पाँच में एक में तो पाँच, और ये दो गुना होगा तो छः, जोड़िएगा तो ग्यारह आएगा, ग्यारह आएगा, इधर सोलह तो बराबर नहीं है, यानी ये भी आंसर नहीं होगा। अगर ऑप्शन इस पे चेक करना है आप लोग को तो इस पे चेक कीजिए तो एक्स की जगह पर जीरो है, वाई की जगह पर क्या है तीन है, तो यहाँ पे जीरो से पाँच गुना होता है जीरो है, ये हो जाएगा आप लोग को छः, यानी आप लोग को इधर छः आ जाएगा उधर सोलह, तो बराबर नहीं है, यानी खुद बराबर नहीं आएगा, जो सही आंसर रहेगा ना उसी पे आंसर बराबर आ जाएगा। ये आंसर सही था दो वाला, तो यहाँ पे दो रखे थे एक्स के जगह पर, वाई की जगह पर तीन रखे थे, तो ये ये दस हो रहा था, ये छः जोड़ के सोलह, तो सोलह बराबर इधर भी था सोलह, दोनों बराबर आ रहा था, दोनों बराबर आ, आएगा ही कब, जब उसका आंसर सही होगा तब। हालांकि अच्छा है तो ऑप्शन नंबर ए पे ही सही है, हालांकि आप लोग को ऑप्शन वाला पे अगर रख के देखिएगा तो ऐसे ही बना लीजिएगा। तो यानी तरीका एक का तरीका दो, एक ही मैथ को दो तरीके से हम लोग सोल्व करना सीख लिए, जान लिए। तो चलिए आप लोग को जो आंसर है सत्रह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब चलिए अब हम आठ नंबर प्रश्न को देख लेते हैं। चलिए अब यहाँ पे देखिए आठ नंबर प्रश्न कर रहा है आप लोग को, यदि इतना बराबर जीरो तथा इतना बराबर जीरो तो एक्स और वाई के मान। देखिए सीधा सा कुछ नहीं दिया है, आराम से एकदम निकालने के लिए कह रहा है, समझाया जाया कुछ नहीं जाना है, समीकरण दिया है, बस एक्स वाई के मान पूछ रहा है। तो हालांकि देखिए जो लोग सब्जेक्टिव पढ़ेंगे मेरे से या मेरे चैनल पे वीडियो देखेंगे उन लोगों को पूरा तरह से हम समझा देंगे, कहीं पे कोई दिक्कत नहीं होने देंगे। लेकिन फिर भी ऑब्जेक्टिव है तो हम तो छोड़ नहीं रहे हैं, मात्र एक ही विधि बता रहे हैं, विलोपन विधि। नहीं तो मान लीजिए कि हर क्वेश्चन में हम हर अलग अलग विधि बताएंगे आप लोग को, तो आप लोग घूम घूम के घूम घूम के घूम घूम के गिर जाएंगे, कहेंगे ना सर एक को समझ में नहीं आया। तो इसलिए आप लोग एक को समझिए, विलोपन विधि, विलोपन विधि आसान है, तो ऑब्जेक्टिव के लिए भी अच्छा है, एग्जाम के लिए भी आप लोग को अच्छा है। तो आप लोग जब सब्जेक्टिव बनाएंगे तो सभी विधि को बता देंगे, ग्राफीय विधि और आप लोग को विलोपन विधि, प्रतिस्थापन विधि और आप लोग को वज्रगुणन विधि बता देंगे। और आईएससी में जाइएगा तो तुलनात्मक विधि जान लीजिएगा। अब चलिए आप लोग यहाँ पे मतलब विलोपन विधि से बनाते हैं, तो यहाँ पे आप लोग को हल कर देते हैं। तो देखिए जैसे सब्जेक्टिव बनता है उसी तरह से बनाते हैं विलोपन विधि। क्या विलोपन विधि, विलोपन विधि। अब यहाँ पे विलोपन विधि लगा रहे हैं तो यहाँ पे देखिए समीकरण एक लिखिए, तो समीकरण एक क्या है, तो three x, three x minus पाँच वाई, तो थ्री एक्स माइनस पाँच वाई बराबर में जीरो है, तो जीरो समीकरण एक कर दीजिए, ठीक ना। अब देखिए यहाँ पे आप लोग को यहाँ पे समीकरण दो क्या है, तो नौ एक्स प्लस में पंद्रह वाई बराबर में जीरो, आ समीकरण दो कर दीजिए। इसमें कोई दिक्कत है जी नहीं, तो किसी को जब दिक्कत नहीं है तो यहाँ पे समझिए, हम आप लोगों को जिस तरह से बताए हैं उल्टा करना है। क्या करना है, उल्टा। और उल्टा करना है तो जैसे मान लीजिए इसको कटाने का मन है या इसको कटाने का मन है, इसको कटाने का मन होगा तीन में इसमें गुणा करिए नौ में इसमें, तो चलिए हमको ये कटाने का मन है तो पंद्रह से इसमें गुणा कर देंगे, पंद्रह से इसमें और इसमें कर देंगे पाँच से, तो पंद्रह से किए तो देखिए पंद्रह तिहाई पैंतालीस एक्स और माइनस पंद्रह पच्चीस पचहत्तर एक्स वाई, पचहत्तर वाई हो जाएगा बराबर में पंद्रह में जीरो में गुणा हुआ तो जीरो। अब इसमें इसमें पाँच से गुणा करना तो यहाँ पे पैंतालीस एक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए ये मतलब प्लस में पचहत्तर हो जाएगा, क्या हो जाएगा प्लस में पचहत्तर वाई अब बराबर में जीरो। तो डरिए मत, ये ये कट जाएगा, ये ये कट जाएगा, ऐसा नहीं होगा। ये प्लस माइनस है तो कटेगा, ये नहीं कटेगा क्योंकि दोनों प्लस में है। यहाँ पे जोड़ेंगे समीकरण वन और समीकरण दो से, तो लिखेंगे समीकरण, समीकरण एक और एक और समीकरण दो को जोड़ने पर, तो समीकरण एक और दो को जोड़ेंगे, समीकरण एक और दो को जोड़ेंगे तो जोड़ेंगे तो चिन्ह पर नहीं बदलते हैं, जब घटाते हैं तो चिन्ह बदलते हैं। हालांकि अभी और समीकरण बनाएंगे उसमें तो कोनो कोनो में घटाने वाला भी आएगा तो बन जाएगा, सीख लीजिएगा, टेंशन मत रखिए। अब देखिए यहाँ पे तो जोड़ रहे हैं तो चिन्ह मतलब नहीं बदलना है, तो ये कट जाएगा क्योंकि प्लस में पचहत्तर माइनस में पचहत्तर दोनों है तो कट जाएगा, मतलब घट जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इसके जगह पर काम खत्म कीजिए, ये, ये जोड़ दीजिए तो नब्बे एक्स क्या आएगा आप लोग को, नब्बे एक्स बराबर ये ये जोड़िए तो आप लोग को जीरो हो जाएगा। अब देखिए एक्स बराबर क्या हो जाएगा जीरो, अब बटा में नब्बे। आ, जो लोग मेरा वीडियो देख रहा होगा तो आप लोग को पहला पार्ट से ही बताते आ रहे हैं, अगर आप लोगों को कोई भी संख्या को ऊपर जीरो आ जाता है तो उसका पूरा पूरा मान हो जाता है जीरो, तो जीरो हो गया, तो एक्स का मान जीरो हो गया। तो लिखेंगे हम क्या, एक्स का मान, एक्स का मान समीकरण, समीकरण एक या दो में रखने पर, तो हम एक में रख ले रहे हैं, क्या एक में या दो में भी रख, चलिए दो में ही रख देते हैं, दो में रखने पर देखिए ऐसा नहीं है कि एक में रख सकते हैं, दो में रख सकते हैं, रखी के दिखा देते हैं, उस समय एक में रखते हैं दो में। तो देखिए दो क्या है नौ एक्स है, क्या है नौ एक्स और प्लस में पंद्रह वाई और बराबर में क्या है आप लोग को जीरो। तो यहाँ पे नौ एक्स के यहाँ पर क्या है, तो एक्स के यहाँ पर जीरो आया है ना जी, अभी अभी आप लोग को एक्स के यहाँ पर जीरो है तो यहाँ पर जीरो लिख दीजिए। अच्छा प्लस में पंद्रह वाई बराबर जीरो है तो जीरो। अब देखिए नौ में जीरो में गुना हुआ तो क्या होगा आप लोग को, हम यहाँ पे कर देते हैं, ठीक ना। तो यहाँ पे नौ और जीरो में गुना हुआ तो जीरो क्या हो जाएगा जीरो प्लस पंद्रह वाई, ठीक ना, पंद्रह वाई, अब बराबर में क्या है जीरो। अब ये जीरो को साफा जोड़िए या घटाइए तो जीरो काम कीजिए, खत्म कीजिए, तो पंद्रह वाई बराबर क्या हो गया जीरो। अब वाई बराबर क्या कीजिएगा पंद्रह, सॉरी जीरो, अब बाटा के नीचे ले जाइएगा पंद्रह, तो इसका मान जीरो हो जाता है। आप लोग को एक बात बता, बता दें, जैसे आप लोग को मान लीजिए y बराबर जीरो बटा में पंद्रह आया है तो क्या किए हैं जीरो लिख दिए हैं, y का मान क्या लिख दिए हैं जीरो। लेकिन क्या होगा जब पंद्रह ऊपर है जीरो नीचे रहेगा, जब क्या होगा पंद्रह ऊपर है जीरो नीचे रहेगा, तो नीचे जीरो कहने का मतलब पी बटा क्यू, अब पी बटा क्यू, क्यू के जगह पर जीरो नहीं रहता है, अगर रहेगा तो अपरिभाषित हो जाएगा, तो इस तरह का रहेगा तो माने नहीं निकल पाएगा, नीचे जीरो नहीं आना चाहिए, ऊपर जीरो रहेगा तो उसका मतलब जीरो हो जाता है आप लोग को। जैसे यहाँ पे ऊपर जीरो है नीचे पंद्रह है तो उसका मान जीरो हो गया। यानी आप लोग देखिए यहाँ एक्स के मान पंद्रह है, सॉरी पंद्रह नहीं, एक्स का मान जीरो है और वाई का मान भी जीरो है, तो इसमें कौना में आंसर जीरो जीरो दिया गया है, तो एक्स का मान जीरो और वाई का भी मान जीरो, तो यानी ऑप्शन नंबर आप लोग को बी हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग को आठवां का बी हो गया। अब चलिए अगर आप लोग कहते हैं ऑप्शन रख के चेक करवाते हैं तो ऑप्शन रख के चेक करिएगा तो देखिए कैसे होगा। यहाँ पे ऑप्शन रख के आप लोग को चेक करवा ही देते हैं, ठीक ना, ताकि आप लोग को शक दूर। देखिए कोई भी समीकरण आता है ना तो समीकरण को आप लोग ऑप्शन रख के बना सकते हैं, ऐसा नहीं है कि समीकरण पे ऑप्शन रखेंगे तो नहीं बनेगा। उसके लिए आप लोग को मात्र एक ही समीकरण का काम है, दोनों समीकरण पे चेक कर सकते हैं लेकिन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर एगो पा गया तो समझ लीजिए सही है, ये चीज़ आप लोग को दूसरा पे नहीं आएगा। अब चलिए मान लीजिए हम ऑप्शन नंबर ए से ही चेक करते हैं। मान लीजिए अभी ना आंसर जानेंगे जी एगो से हल किए, तो मान लीजिए हमें ऑप्शन या आंसर हम जानते ही नहीं है, अभी सोल्व करेंगे तब हम आंसर सही करेंगे। अब देखिए अब मान लीजिए यहाँ पे दिया गया है थ्री, एक्स की जगह पे यहाँ पे एक्स की जगह पे एक है तो एक लिख लेते हैं, माइनस तो माइनस पाँच, वाई वाई की जगह पर क्या है, वाई की जगह पे एक है तो वाई की जगह पर एक रख लीजिए। अच्छा अब यहाँ पे देखिए बराबर में जीरो है तो जीरो रखिए, तीन में आ यहाँ पे एक में होगा तो क्या होगा तीन होगा। अच्छा यहाँ पे माइनस में क्या होगा पाँच और एक में होगा तो पाँच, यहाँ पे हो जाएगा जीरो, और घटेगा तो माइनस में दो, यहाँ पे जीरो, बराबर नहीं ना आएगा। तो आप लोग ये जान लीजिए जो सही आंसर रहेगा वही बराबर ला के देगा, जो सही नहीं रहेगा नहीं बराबर ला के देगा। अब ये बराबर नहीं आया तो ये समझ लीजिए ये आंसर नहीं है। अब देखिए बारी बारी से मतलब चेक करते जाते हैं तो ऑप्शन नंबर बी को भी चेक करते एक बार, तो चेक करते जैसे उस समय किए हैं सबको चेक करवाए हैं तो ये इसको चेक करते हैं तो जीरो जीरो लिखते हैं, एक्स की जगह पे भी कहते जीरो है, वाई की जगह पे भी जीरो है, तो जब जीरो लिखते हैं तो जीरो में या तीन में गुना होता है, कोष्ठ में गुना होता है तो गुना होता है तो जीरो आ जाता, अब पाँच और जीरो में गुना होता जीरो आ जाता, तो जीरो में से जीरो घटेगा तो जीरो आ जाएगा, इधर भी जीरो और इधर भी जीरो, मतलब बराबर आ गया, बराबर आ गया तो यही आप लोग को आंसर सही हो गया। अब इस पर रखिएगा तो रख के दिखाइए देते हैं आप लोग को, तो एक्स की जगह पे यहाँ पे तीन रख लीजिए, अब वाई की जगह पर जीरो है तो वाई की जगह पर जीरो रखिए, अब ये, ये हो जाएगा आप लोग को नौ, नौ में से जीरो घटेगा तो आप लोग को नौ हो जाएगा, तो बराबर नहीं है ना, बराबर नहीं आएगा, तो ये भी आप लोग को ऑप्शन नहीं है। अगर इसको रखना चाहते हैं तो रख लीजिए, एक्स की जगह पर जीरो रखिए और वाई की जगह पर कितना है, वाई की जगह पर पाँच है तो वाई की जगह पाँच रख दीजिए। अब देखिए ये जब गुना होगा तो माइनस में पच्चीस हो जाएगा और तीन में जीरो में होगा तो जीरो हो जाएगा, तो घटाएंगे तो आप लोग को तो माइनस में पच्चीस आएगा जाएगा, तो ये भी बराबर नहीं है, तो ये भी आप लोग को ऑप्शन नहीं होगा। और जो सही आंसर होगा वह उस, उसी पे आप लोग को बराबर ला कर दे देगा, यानी आप लोग को सही आंसर हो जाएगा, यानी आठ का आप लोग को ऑप्शन नंबर बी जो है सही आंसर हो गया। अब चलिए अब हम प्रश्न संख्या नौ नंबर देख लेते हैं।
चलिए अब यहाँ पे देखिए नौ नंबर जो प्रश्न कर रहा है, यदि रैखिक समीकरणों का युग में संगत है तब इनके द्वारा निरूपित रेखाएं होती है। तो देखिए आप लोग को इस तरह के नौ नंबर के क्वेश्चन के आप लोग को आंसर सीधा सीधा आप लोग कर लेंगे, क्योंकि हम पिछले वीडियो में बताए थे, हालांकि नहीं भी बताए हैं, समझ लीजिए नहीं भी सीखे हैं तो फिर से आप लोग सीखिए। जैसे यहाँ पे मान लीजिए इस तरह से अगर रेखा रहता है तो इस तरह के रेखा को आप लोग को पता है कि प्रतिच्छेदी रेखा कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रतिच्छेदी रेखा। अगर आप लोग को इस तरह के रेखा रहता है, इस तरह के दो रेखा रहेगा तो आप लोग इसको समांतर रेखाएं कहते हैं। क्या कहते हैं? समांतर, मतलब समान अंतर पे रहेगा। अगर एक ही पे दो रेखा रहेगा, एक ही पे एक और रेखा और एक और रेखा, तो इसको कहते हैं आप लोग संपाती रेखाएं। तो इसको कहते हैं प्रतिच्छेदी रेखाएं। क्या कहते हैं? प्रतिच्छेदी रेखाएं। तो इसको हम लोग जितना जल्द हो सके जान लें तो अच्छा है। प्रतिच्छेदी रेखाएं ये होता है समांतर रेखाएं। क्या होता है? समांतर रेखाएं, समांतर रेखाएं। अच्छा, यहाँ पे आप लोगों को है ये संपाती रेखाएं, संपाती रेखाएं हो गया। अब देखिए इसको मान लेते हैं आप लोगों का दोस्त या संगतिया। क्या मान लेते हैं? दोस्त या संगतिया। तो दोस्त या संगतिया या फ्रेंड, इसको मान लेते हैं, मतलब मान लीजिए दुश्मन या अलग आदमी, अलग है। क्या है? अलग है। क्या है? अलग है। अब देखिए इसको मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं? पत्नी। अब पत्नी क्यों मान लेते हैं? तो पत्नी मान लीजिए जो आपका दोस्त है एक बार कभी मिल जाता है, एक बार अलग कोई व्यक्ति है तो वो हमसे भला क्यों मिलेगा। आप पत्नी है तो हमेशा मिल नहीं रहेगी, हमेशा जुड़ नहीं रहेगी, हमेशा पास में एकदम पड़ी रहेगी, ठीक ना। तो आप लोगों को इस तरह से पत्नी मान लीजिए इस तरह से। अब देखिए आप लोग को दोस्त जो है, आप लोगों को ये प्रतिच्छेदी रेखा कह सकते हैं, अलग है तो समांतर रेखाएं, दोनों अलग अलग रहेगा। जब एक ही पे है तो पति पत्नी एक ही पे रहता है तो आप लोग को पति पत्नी कह दिए। लेकिन अगर आप लोग अनुपात पे बात कीजिएगा तो अनुपात तो देखिए ए वन बटा में ए टू बराबर नहीं रहता है बी वन बटा बी टू। देखिए कहने का मतलब दोस्त होता है जो बराबर नहीं होता है, बराबर नहीं होता है। कहने का मतलब मान लीजिए गोराई में, लंबाई में, पैसा में, पढ़ने में बराबर नहीं होता, ठीक ठीक, लगभग मतलब बराबर नहीं होता है, तो बराबर काट दिए। अलग व्यक्ति है जो ए वन बटा में ए टू, ए वन बटा में ए टू बराबर बी वन बटा में बी टू और बराबर नहीं रहेगा सी वन बटा में सी टू। अलग जो व्यक्ति है कुछ चीज़ में हम लोग को बराबर तो मिल जाएगा, जो मान लीजिए कोई अलग व्यक्ति ही है तो कुछ चीज़ें बराबर मिलेगा लेकिन कुछ चीज़ें बराबर नहीं मिलेगा। इस तरह से आप लोग जान लीजिए। अब पत्नी जो है, अब पत्नी जो है सब में बराबर हो जाएगी। क्या हो जाएगी? सब में बराबर हो जाएगी। जैसे मान लो कहेगा विद्यासागर के पास एक कार है तो विद्यासागर के पत्नी के पास भी एक कार है। अगर विद्या के सागर के पास मतलब दो मंजिला दो घर है, तो यहाँ पे उसकी पत्नी के पास भी है, मतलब सब बराबर मिलेगा, मतलब उसके पत्नी और ये विद्यासागर जो भी है सब बराबर, ठीक। अच्छा, अगर आप लोग दोस्त को कहिएगा तो दोस्त आपका जो खर्च करने के लिए पैकेट या जेब होता है या वॉलेट होता है, कितना बार जेब काटता है? तो एक बार काटता है। दोस्त क्या करता है? एक बार काटता है, तो मतलब कहेंगे एक हल होगा। क्या होगा? एक हल होगा, एक हल होगा, अर्थात अद्वितीय कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? अद्वितीय कह देंगे इसको, अद्वितीय भी कहा जाता है, नहीं तो एक हल कहा जा सकता है। अब बताइए, अब आपका जो जो आपका अलग व्यक्ति है, मतलब ना दोस्त है ना मित्र है ना पत्नी, कोई नहीं है, अलग व्यक्ति है, तो अलग व्यक्ति बताइए आपका जेब कितने बार काटेगा? तो एको बार नहीं, एक भी बार नहीं, तो मतलब कहिएगा कोई हल नहीं है। क्या है? कोई हल नहीं है, ठीक है। अब आपकी पत्नी जो है हमेशा आपकी जेब काटती रहेगी, हमेशा आपसे पैसा लेती रहेगी, हमेशा आपसे खर्च कराती रहेगी, माने अपरिमित, इसका अंत नहीं है। क्या नहीं है? अपरिमित रूप से, परिमित रूप से अनेक अनेक हल है। जेब काटने के लिए आपका इसके पास हमेशा एक, मतलब अनेकों बहाना है, अनेकों इसके पास हल है। कभी चूड़ी चाहिए, कभी घाघरा चाहिए, कभी लिपस्टिक चाहिए, कभी लक्ष्मी के काजल चाहिए, तो इसके पास अनेकों तरीका है, आ, मतलब बहाना है पैसा लेने का। तो आपसे पैसा हमेशा लेती रहेगी क्योंकि ये आपकी पत्नी है। अच्छा, अलग व्यक्ति जो है आपसे कबो पैसा नहीं लेगा, आपसे कबो पैसा नहीं रहेगा, तो उसका कोई हल नहीं है, उसका कोई आ, मतलब बहाना ही नहीं है मेरे से पैसा लेने का, क्योंकि अलग व्यक्ति को हम देंगे नहीं। और जो मेरा दोस्त है तो अगर मेरे से चाहे तो अलग एक बहाना बना के एक बार कम से कम ले लेगा, यानी एक हल हो जाएगा, मतलब एक बार काटेगा, है ना, इस पर बार बार कट रहा है, मतलब समझिए। चलिए, अब यहाँ पे अगर आप लोग संगत असंगत कहिएगा तो दोस्त जो होता है संगतिया होता है, क्या होता है? संगतिया। दोस्त को संगतिया कहेंगे मतलब कह दीजिएगा संगत है। क्या है? संगत है, कह दीजिएगा ना। अच्छा, जो अलग व्यक्ति है वो संगतिया है जी, वो तो खुद अलग है, अलग है तो संगतिया नहीं है, तो क्या कहेंगे आप लोग? संगतिया नहीं है। संगतिया नहीं है तो अ लगा देंगे तो नहीं हो जाएगा, यानी असंगत है। क्या है? असंगत है, ये संगत नहीं है, असंगत है। अब पत्नी जो है, पत्नी संगतिया नहीं है, अरे वो तो आऊ बेजोड़ वाली संगतिया है, वो तो हर चीज में आपका संगतिया है, है ना, तो उसको भी कहेंगे ये भी संगत है। क्या है? संगत है, संगत है। यानी कहने का मतलब देखिए, ऐसे भी आप लोग संगत पत्नी दोस्त पे भी समझ गए, नहीं तो ये देखिए दोनों रेखा मिल रहा है, साथ में आ रहा है ना, कबो ना कबो सट रहा है ना, तो सट रहा है, दोनों मान लीजिए संगतिया रेखा है तो मिल रहा है तो संगत है, ठीक। अच्छा, यहाँ पे दोनों नहीं मिल रहा है तो दोस्त नहीं है, संगत नहीं है, संगतिया नहीं है, मतलब असंगत है। क्या है? असंगत है। यहाँ पे दोनों जो मिल रहा है पूरा का पूरा, तो ये भी संगत है। तो दोनों मिल रहा है, दोनों रेखा आपस में सट रहा है एक भी जगह, तो संगत है, ये ये सट रहा है संगत है, ये नहीं सट रहा है तो संगत है, मतलब मतलब संगत नहीं है, ये असंगत है। तो इस तरह से आप लोग को हो गया। तो यहाँ पे कह रहा है यदि रैखिक समीकरण युग्म में जो है संगत है, क्या है? संगत है। तो यहाँ पे संगत है तो किसमें किसमें संगत होता है? तो भैया देखिए आप लोग, संगत इसमें होता है और संगत इसमें होता है, होता है ना। अब ये संगत है, इसके तो निरूपित जो है रेखा होती है, तो संगत में निरूपित रेखा क्या होती है, प्रतिच्छेदी रेखा। प्रतिच्छेदी है क्या ऑप्शन में, प्रतिच्छेदी रेखा है। अच्छा या क्या होता है, एक और संगत वाला है, बात समझिए, इसे ये संगत है तो इसके लिए प्रतिच्छेदी रेखा है, संगत के लिए क्या है, प्रतिच्छेदी रेखा है। तो संगत कह रहा है तो संगत के लिए प्रतिच्छेदी रेखा, लेकिन दो जगह संगत है तो संगत के लिए एगो आउ कौची है, तो एगो संपाती रेखा है। तो ये मतलब एक बार प्रतिच्छेदी रेखा एक बार संपाती रेखा, तो प्रतिच्छेदी या संपाती आप लोग को यानी ऑप्शन नंबर आप लोग को इसका डी हो गया, नौवा का आप लोग को डी हो गया, इसका आप लोग को सही सही मालूम पड़ रहा होगा, अच्छे से भी मालूम पड़ रहा होगा। तो चलिए आप लोग को नौ नंबर का ऑप्शन नंबर डी हो गया। चलिए इस प्रश्न को आप लोग अच्छे से जान गए। अब अगला प्रश्न जो आएगा आप लोग को दस नंबर, जो कि इस वीडियो का लास्ट प्रश्न होगा। लास्ट प्रश्न जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर मैथ आप लोग मेरे से हंसते हुए, समझते हुए और बहुत ही अच्छे मूडों के साथ आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो मैथ ही नहीं हम ऑल सब्जेक्ट पढ़ाते हैं, आप बहुत ही अच्छे से, से पढ़ाते हैं। इसमें आप लोगों को कहना पड़ रहा है मेरे से क्योंकि कम समय में आप लोग को जुड़ के अच्छा रिजल्ट लाना है। तो आप लोगों को ये बात जान लीजिए, अस्सी परसेंट रिजल्ट की गारंटी ली जा रही है, अस्सी परसेंट रिजल्ट की गारंटी ली जा रही है आप लोगों को। ये नंबर है आप लोगों को मेरा eight three four zero four five three nine six four. इस नंबर पे आप लोग कांटेक्ट कर लीजिए, इस नंबर पे कांटेक्ट कीजिएगा, अपना नाम जिला के नाम बताइएगा, बोलिएगा कि सर हमको स्पेशल टारगेट बैच करना है, चार घंटा का लाइव क्लास करना है, चार घंटा का लाइव क्लास और एक घंटा का आप लोग को टेस्ट चलेगा। यहाँ पे आप लोग कम समय में आप लोग को अच्छी तैयारी हो जाएगी, तो इससे फटाफट आप लोग जुड़िए और जुड़ के अच्छे रिजल्ट लाइए और आप लोग को अस्सी परसेंट जब मेरी तरफ से गारंटी है तो एक बार कॉन्टैक्ट जरूर कीजिएगा। तो चलिए आप लोग को इस वीडियो को लास्ट प्रश्न यानी दस नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। चलिए यहाँ पे आप देखिए दस नंबर जो प्रश्न हमारा कह रहा है, समीकरण निकाय इतना और इतना का आलेख दो सरल रेखाएं हैं जो आप लोगों को ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पे देखिए इस वीडियो का जो लास्ट प्रश्न है आप लोग को दस नंबर, तो दस नंबर बहुत ही इजी प्रश्न कर रहा है, लेकिन आप लोग ध्यान में रखे होंगे तब। नौ नंबर में जो बात हम लिखे हैं या उससे पहले वाले प्रश्न में कई बार लिख चुके हैं, वो चीज़ आप लोग को दिमाग में होगा तो बहुत जल्दी बनेगा। देखिए आप लोगों को सबसे पहले जो समीकरण है यहाँ पे लिख लीजिए। समीकरण क्या है आप लोग को, छः एक्स माइनस में टू वाई प्लस में नौ बराबर में जीरो है, इतना है। अब देखिए यहाँ पे आप लोग क्या कीजिए, यहाँ पे आप लोग कीजिए थ्री एक्स, वहाँ पे ये वाला समीकरण थ्री एक्स माइनस वाई प्लस बारह बराबर में जीरो, ठीक है। अब देखिए लिखिएगा ए वन एक्स प्लस में बी वन वाई प्लस में सी वन बराबर जीरो और ए टू एक्स प्लस में बी टू वाई प्लस में सी टू बराबर जीरो, आ इतना जो हो गया आप लोग को, इतना से इतना से तुलना करने पर, क्या करने पे, तुलना तुलना करने पर, तुलना करने पर तुलना कीजिए, तो तुलना करेंगे तो ए वन की जगह पर क्या हो जाएगा छः, ए वन की जगह पर क्या हो जाएगा छः, अच्छा बी वन की जगह पर क्या हो जाएगा तो माइनस में दो, और सी वन की जगह पर क्या हो जाएगा, सी वन की जगह पे नौ हो जाएगा, हो जाएगा। अब देखिए ए टू, अब ए टू की जगह पर क्या होगा तीन होगा, अच्छा फिर बी टू की जगह पे बी वन है, यहाँ बी टू की जगह पे बी देखिए वाई की जगह पे वाई या बी बी टू की जगह पे यहाँ पे कुछ नहीं तो माइनस में एक है, माइनस में एक। अच्छा सी टू की जगह पे क्या है तो सी टू की जगह पे यहाँ पे बारह है तो बारह लिख दीजिए, ये हो गया। अब यहाँ पे आप लोग देखिए यहाँ पे ए वन बटा में ए टू ज्ञात किया जाता है, ए वन बटा में ए टू, तो ए वन बटा में ए टू, तो ए वन कितना है छः है, नीचे है तीन, यानी कट के आप लोग को दो बटा में एक आएगा, ठीक। अब देखिए इसको बी वन बटा में बी टू कर देते हैं, बी वन बटा में बी टू कर देते हैं, तो बी वन है आप लोग को माइनस में दो, नीचे है माइनस में एक, यानी माइनस माइनस कट जाएगा और ये आ जाएगा आप लोग को मतलब दो बटा में एक, ये भी दो बटा में एक आ गया, ठीक। अच्छा अब इसको यहाँ पे देखिए सी वन बटा में सी टू, तो सी वन बटा में सी टू यहाँ पे देखिए नौ बटा क्या है आप लोग को बारह है, नौ बटा क्या है बारह है, बराबर ये जब कटाएंगे तीन तीन बार में तो तीन हो जाएगा ऊपर और नीचे हो जाएगा चार, तीन बटा चार हो गया। तो आप लोग को इस तरह से अनुपात हो गया। हालांकि हम देख लेते हैं बोर्ड पे में दिखाई देता है कि नहीं, तो चलिए लगभग लगभग बोर्ड में दिखाई दे रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक ना। अब चलिए यहाँ पे ए वन और ए वन बटा ए टू, बी वन बटा बी टू, सी वन बटा सी टू निकाल लिए। तो अब आप कहेंगे कि चूंकि चूंकि ए वन बटा ए टू बराबर है बी वन बटा बी टू, बराबर है बी वन बटा बी टू, लेकिन बराबर नहीं है सी वन बटा सी टू, ठीक। तो ये क्यों कह दिए आप, तो आप क्यों कह दिए, तो देखिए ये ये बराबर है लेकिन ये बराबर नहीं है। अगर आप लोग यहाँ अभी नहीं लिखना चाहते हैं तो चुपचाप मिटा दीजिए, यहाँ पे चुपचाप मिटा दीजिए। यहाँ पे लिखिए, देखिए एक बटा दो क्या हम, या दो बटा में एक, तो दो बटा एक ये वाला अनुपात कर रहे हैं, दो बटा एक बराबर दो बटा एक बराबर दो बटा एक, ठीक है। अब तीसरा जो है बराबर नहीं है, ये ये बराबर है लेकिन ये बराबर नहीं है, तो बराबर नहीं है तीन बटा चार, मतलब जो ए, ये, ये आया है दो बटा एक, ये किसका है ए वन बटा में ए टू, तो ए वन बटा में ए टू बराबर है बी वन बटा में बी टू। देख लीजिए ये बी वन बटा बी टू भी उतना ही आया है, बी वन बटा में बी टू, यहाँ पे सी वन बटा में सी टू है, तो सी वन बटा में सी टू बराबर नहीं है। देख लीजिए ये ये बराबर है लेकिन ये बराबर नहीं है, तो नहीं है तो बराबर नहीं है सी वन बटा में सी टू। तो जब इतना अनुपात आता है तो बता दीजिए ए वन बटा ए टू कभी कभी बड़ा मतलब आप लोगों को बराबर कुछ कुछ मिलेगा लेकिन कुछ बराबर नहीं मिलेगा, तो ये अलग होता है। और जब अलग होता है तो ये आप लोगों को होता है समांतर, कभी नहीं मिलता है। इसका हल अगर पूछ देता आप लोगों को क्वेश्चन तो कभी हल मतलब कहा जाएगा एक भी हल नहीं है या कोई हल नहीं है, ठीक ना। तो यहाँ पे देखिए तो इसको कहेंगे अगर आप लोग को ऑप्शन कर रहा है तो ये आप लोग को आलेख बताएंगे ग्राफ पे, तो ग्राफ पे जो रेखा होता है समांतर होता है, क्या होता है समांतर रेखाएं। अभी याद कीजिए आप लोग कि जस्ट हम बीच में बताए थे जब यहाँ पे इस तरह से काटे थे प्रतिच्छेदी रेखा, यहाँ पे समांतर रेखा, तो इसी का अनुपात में इस तरह के था, तो इस तरह के था तो समांतर रेखा था, तो इसलिए ये क्या हो जाएगा, इसलिए ये समांतर रेखा है। और समांतर रेखा किसमें है, तो ऑप्शन नंबर बी में है, तो दस का आप लोग ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। तो आप लोग को इस तरह से प्रश्न आप लोग को एग्जाम में अभी भी कई सारा प्रश्न आप लोग को अभी बनाने के लिए भी आएगा, एग्जाम में भी एक प्रश्न आएगा आप लोग को समांतर ऐसा ला लाकर समांतर बताने वाला नहीं तो संपाती, अगर तीनों बराबर आए तो संपाती रेखा कह देते हैं, अगर आप लोग को यही जब बराबर नहीं आता तो इससे मतलब नहीं होता, प-, पहले, मतलब पहले बराबर अगर नहीं है तो कहते हैं हम लोग क्या, प्रतिच्छेदी रेखा। अगर तीनों बराबर तो समपाती, अगर ये मतलब पहले बराबर है दूसरा बराबर नहीं है तो आप लोग समांतर रेखा, तो समांतर रेखा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आप लोग को बी हो गया, 10 का आप लोग को बी हो गया। चलिए अब हम आप लोगों को हम अगले वीडियो में मिलेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देखिए कि जल्द से जल्द आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए उन सभी लोगों के पास जो 10वीं क्लास की तैयारी कर रहे हैं या अगले साल 10वीं में जब जाएंगे तो उनके लिए भी वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सबके पास शेयर कर दीजिए। आप लोग अपने रिलेशन में अपने कोचिंग और स्टूडेंट जो जो भी मतलब कोचिंग स्कूल के हैं सबके पास पहुंचा दीजिए। तो ठीक है, आप लोग मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।